Oxidizing Properties of Halogens की बात करते हैं जी। हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं ये हैलोजेंस के, और इसमें हम किस प्रॉपर्टी को देखना चाह रहे हैं जी? ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी को देखना चाह रहे हैं। जो हैलोजेंस हम लोगों ने काउंट की थी, हमने कहा था कि fluorine है हमारे पास, ठीक है जी, मैं इसको लिख देती हूँ, fluorine है, इसी तरह से क्लोरीन है हमारे पास और ब्रोमीन, और इसी तरह से हमने iodine की भी बात की थी। तो इसके अलावा भी हमारे पास एस्टेटीन भी होता है, लेकिन उसको मोस्टली हम जो है वो बीच में शामिल नहीं करते, यानी कि मोस्टली हम उसको नहीं ले रहे होते, ठीक है जी। तो इसलिए हम कहते हैं कि ये सारे हमारे पास जो है fluorine, chlorine, bromine, iodine और एस्टेटीन, ये हैलोजन फैमिली से रिलेटेड होती हैं। हम इनकी ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी अगर बात करें तो ऑक्सीडाइज किस तरह से होता है, जो मेन हम ले रहे होते हैं इसके लिए तीन चीजें हम ले रहे होते हैं। या तो किसी चीज में ऑक्सीजन ऐड हो जाए, ठीक है, हम कहते हैं कि ऑक्सीजन किसी भी फॉर्म में, O2 की फॉर्म में या ऑक्सीजन एटम कहीं हमें नजर आ जाए, तो हम कहते हैं, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ जो ऑक्सीजन ऐड हो जाए या तो किसी चीज में, उसको हम ऑक्सीडे-, ऑक्सीडेशन कहते हैं या ऑक्सीडाइज हो गई है वो, ठीक है। या फिर हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन दूसरे में से वो रिमूव कर दे, ठीक है, या फिर उसमें ये हो कि हाइड्रोजन रिमूव हो जाए। तो इन दोनों ने निकल जाना है जी, हम कह सकते हैं इस तरह से एरो से शो कर देते हैं, और इसने क्या होना है, ऐड होना है। मैं इसके साथ लिख देती हूँ, ये ऐड होंगी और ये दोनों जो है वो रिमूव हो अगर किसी भी चीज से। और ये काम कौन कर रहा हो जी, हैलोजन कर रहा हो, यानी कि दूसरे किसी एलिमेंट में से हैलोजन्स इलेक्ट्रॉन को निकाल दें, हैलोजन्स उसमें से इलेक्ट्रॉन को एक्सट्रैक्ट कर लें, उसमें से स्नैच लें, यानी कि स्नैच करके अपने अंदर शामिल कर लें, तो इसको हम क्या कहते हैं जी, ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी होती है इसकी। और इसको इस तरह से हम एक्सप्लेन करते हैं कि खुद जो है वो अपने अंदर ऑक्सीजन को जो है वो, आप कह सकते हैं कि दूसरे के अंदर ऑक्सीजन को ऐड कर दें या दूसरे में से, दूसरे एलिमेंट में से इलेक्ट्रॉन निकाल ले या हाइड्रोजन को रिमूव कर दे, तो ये तीनों की तीनों चीजें जो है हमारे पास क्या होती हैं जी, ऑक्सीडाइजिंग इसकी प्रॉपर्टी होती है। तो मोस्टली ये क्या कर रही होती है, दूसरे में से इलेक्ट्रॉन अपने अंदर शामिल कर लेती है, ठीक है। तो इसका जो ऑर्डर हम देखते हैं, जो यानी कि हमें सीक्वेंस नजर आना चाहिए, वो हमें इस तरह से नजर आता है जी। और ये क्यों हमने सीक्वेंस बताया है, क्योंकि हम कहते हैं हमारे पास जो साइज होता है वो क्या है जी, आ, अगर हम देखें तो वो क्या है हमारे पास सबसे ऊपर हमारे पास, यहाँ पर मैं सपोज करके लिख रही हूँ, लेट सपोज fluorine हमारे पास इतने साइज में है, ठीक है, और उसके पास ये डाउन the group, एक ही ग्रुप में चूंकि हमारे पास ये पूरी की पूरी क्लोरीन, fluorine और, आ, सॉरी fluorine, क्लोरीन, ब्रोमीन और iodine का यही ऑर्डर होता है। नीचे की तरफ अगर हम जाएं, ऑरेंज कलर से मैं जी क्लोरीन को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, इसका साइज थोड़ा सा बड़ा होता है, और ब्रोमीन को रेड कलर से ही मैं यहाँ पर शो कर रही हूँ, इसका साइज थोड़ा और बड़ा होता है, ठीक है जी। यानी कि इसका, अ, अगर हम कंपैरिजन करें fluorine और क्लोरीन से, तो उन दोनों से जो इसका साइज है वो क्या है जी, बड़ा है। और अगर हम बात करें iodine की, तो इसका साइज इन तीनों से जो है वो बड़ा होगा। ये पर्पल कलर की जी मैंने iodine दिखाई, इसको हम चले इस तरह से कलर कर देते हैं, ठीक है जी। तो ये हमारे पास क्या बन गई है जी, iodine आ गई है, ठीक है। तो इस तरह से हम शो कर रहे हैं कि इनका साइज डाउन द ग्रुप क्या हो रहा है जी, इंक्रीज कर रहा है।
अब ये साइज की अगर हमने बात की है तो सबसे हम यहाँ पर लिख देते हैं जो सबसे छोटा एलिमेंट हमारे पास यहाँ पर हैलोजन्स में था वो क्या था, fluorine था, F2 था। ये हमारे पास क्लोरीन है, Cl2 है, ये हमारे पास ब्रोमीन है जी, Br2 है, और ये हमारे पास iodine है। तो डाउन द ग्रुप हमारे पास साइज जो है वो इंक्रीज कर रहा है। अब इसकी अगर स्ट्रक्चर की मैं बात करूं तो ऑक्सीडाइजिंग एबिलिटी जो हम बात कर रहे हैं, ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी, वो स्ट्रक्चर के हवाले से बहुत ही इंपॉर्टेंट है जी। fluorine का इस तरह का हमारे पास स्ट्रक्चर होता है, यानी कि इसका एटॉमिक नंबर 9 है और मास नंबर इसका जो है वो 19 होता है। पहले में 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं, शेल में हम देख रहे हैं कि 9 इलेक्ट्रॉन हमने पूरे करने हैं, तो 1 2, अगले में जो है 1 2 3 4 5 6 7 होते हैं, तो 9 इलेक्ट्रॉन इसमें प्रेजेंट हैं और 9 ही इसमें जो है वो प्रोटॉन है जिसके ऊपर जी पॉजिटिव चार्ज है। तो हम कहते हैं इसका साइज बहुत स्मॉल है, जबकि iodine का अगर हम कंसिडर करें तो iodine का एटॉमिक नंबर जो सबसे हमारे पास नीचे नजर आ रहा है जी, इसका 53 है एटॉमिक नंबर, ठीक है, यानी कि 53 इसमें इलेक्ट्रॉन होंगे और 53 ही प्रोटॉन होंगे। तो कंसिडर करें कि इसका एटम जो है वो fluorine के मुकाबले में बहुत ही क्या होगा जी, ये बड़ा होगा, यानी कि इसका साइज जो है बहुत बड़ा है, बिग साइज का है ये, ठीक है, हम इसको लिख देते हैं, ठीक है। तो ये वजह है कि इसका साइज बड़ा है और इसका साइज छोटा है, तो ये करीब वाले इलेक्ट्रॉन को, यानी कि किसी एटम के अंदर या किसी दूसरे एलिमेंट के अंदर अगर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा तो इसका न्यूक्लियस जिसपे पॉजिटिव चार्ज है वो फौरन से इसको अपनी तरफ खींच लेगा, खींचेगा तो वो इस वाले ऑर्बिटल में, आखिरी वाले ऑर्बिटल में ऐड होना उसके लिए आसान होगा, ठीक है। तो इसलिए हम कहते हैं कि इसकी प्रॉपर्टी ऑक्सीडाइजिंग बहुत अच्छी है, बहुत ज्यादा है। यही वजह है कि ये जिस तरफ हमने ये साइन शो किया हुआ, जिस तरफ मुंह खुला हुआ होता है उस तरफ हम कहते हैं कि वो चीज अच्छी प्रॉपर्टी दे रही है, यानी कि इसकी ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी गुड है, ये गुड ऑक्सीडाइज ऑक्सीडाइजिंग हम कह सकते हैं कि ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है जी। तो ये हमारे पास साइन जो है इस चीज को रिप्रेजेंट करता है। और क्लोरीन की देखें तो वो कम है उसकी oxidizing property as compare to fluorine, और ब्रोमीन की उससे कम है और iodine की सबसे कम है। तो इसको हम कहते हैं कि ये not good, not very good हम लिख सकते हैं। इसकी ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी जो है वो नॉट वेरी गुड, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी इसकी प्रॉपर्टी नहीं है। तो यहाँ तो हमने इसके ऑर्डर को एक्सप्लेन कर लिया। अब हम इसको अगर केमिकली देखना चाहें क्या आखिर वाकई ऐसा होता है या नहीं होता, तो हम ऐसा करते हैं कि एक सोल्यूशन लेते हैं जो कि हमारे पास क्या होता है जी, KBr का सोल्यूशन होता है, ठीक है। ये हमने लिया पोटेशियम ब्रोमाइड का सोल्यूशन, ठीक है जी, एक्वस सोल्यूशन, चले हम इसको लिख देते हैं, ठीक है, एक्वस फॉर्म में है और ये हमारे पास इस बीकर में जी मौजूद है, ठीक है। एक बीकर हमने लिया और उसमें ये सोल्यूशन हमने डाल दिया। लेट सपोज ये हमारे पास क्या था, कलरलेस था। अब इसके बाद हमने क्या किया जी, इसमें ऐड की हमने ऐड कर दी जी क्लोरीन, ठीक है, हमने उसको क्या किया, गैसेस से उसको लिक्विड फॉर्म में ले गए, ठीक है, उसको प्रेशराइज करके उसको लिक्विड फॉर्म में हमने चेंज किया और इसमें हमने जब उसको ऐड किया तो क्या होगा जी हमारे पास यहाँ पर ये क्लोरीन जो है, क्योंकि इसकी ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी अच्छी है, ये दूसरे में से जल्दी इलेक्ट्रॉन निकाल के खुद उसकी जगह पर आ जाएगा, तो ये क्या करेगा, डिस्प्लेस कर देगा ब्रोमीन को यहाँ से, और ब्रोमीन जो है वो हमारे पास क्या होगा जी, यहाँ पर इसको, अ, ब्रोमीन को शो करते रहे चलते हैं, यहाँ पर हमने इसकी वैलेंसी थोड़ी सी गलत लिखी है, के बी आर हमें यहाँ पर लिखना चाहिए, क्योंकि पोटेशियम जो है वो प्लस वन इसकी हम यहाँ पर शो करते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, और ब्रोमाइड की नेगेटिव वन होती है, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन को यह हासिल कर लेता है, तो इसलिए इसमें इलेक्ट्रॉन की प्रॉपर्टी, इलेक्ट्रॉन जो है वो ज्यादा मिकदार में हो जाते हैं और पोटेशियम जो है उसमें इलेक्ट्रॉन की कमी वाक़ हो जाती है, इसलिए इस पे पॉजिटिव चार्ज ही हम शो कर रहे हैं। तो अब क्लोरीन जो है वो ये करता है कि वो इस, अ, क्लोर-, अ, ब्रोमीन की जगह आ जाता है और उसको ब्रोमीन को जो है, ब्रोमाइड को यहाँ से आयन को डिस्प्लेस कर देता है। और ये पोटेशियम ब्रोमाइड हम दो ले रहे हैं, तो ये क्या हमारे पास रिएक्शन कर देगा जी, ये हमारे पास रिएक्शन कर देगा टू के सी एल बना देगा, और जो ब्रोमीन था हमारे पास वो क्या होगा, सेपरेट हो जाएगा, बी आर टू की फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में हम कह सकते हैं, एक्वस फॉर्म में हमारे पास सोल्यूशन में मौजूद होगा। और इसका कलर क्या हो जाएगा जी, इस सोल्यूशन का, इसका कलर हो जाएगा जी रेडिश ब्राउन, ठीक है, इसका ये कलर हो जाएगा। तो इससे हमें जो है एक बात वाज़ेह हो रही है कि क्लोरीन के पास एबिलिटी है, चूंकि ये ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ज्यादा जो है वो ब्रोमीन से ज्यादा एक्टिव एजेंट है, या हम कह सकते हैं ऑक्सीडाइज कर सकता है, इलेक्ट्रॉन, अ, जो है वो हासिल करके नेगेटिव आयन में जल्दी कन्वर्ट हो सकता है एज कंपेयर टू ब्रोमीन, क्योंकि इसकी इतनी अच्छी ये प्रॉपर्टी नहीं है, इसकी तरफ ये कमी वाक़ हो रही है इस प्रॉपर्टी की, ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी की। यही वजह है कि क्लोरीन ब्रोमीन को डिस्प्लेस करके और क्या कर देता है जी, उस सोल्यूशन को रेडिश ब्राउन कर देता है, जो कि ब्रोमीन की वजह से रेडिश ब्राउन होता है, और खुद वो क्या बनाता है, एक्वस फॉर्म में के सी एल बना देता है, ठीक है, एक्वस फॉर्म में मौजूद होता है। तो यही प्रॉपर्टी है जी। fluorine क्या कर सकता है, अगर हम इस तरह से करें कि fluorine हमने कहीं यूज किया और क्लोरीन का हमारे पास कंपाउंड था, इसी तरह से, अ, ब्रोमीन का हमारे पास कंपाउंड था और iodine का था, अगर हम iodine जो है वो और ब्रोमीन का, ब्रोमीन किसी में डालेंगे iodine के सोल्यूशन में, तो ब्रोमीन जो है वो iodine को डिस्प्लेस कर सकता है, क्लोरीन जो है वो ब्रोमीन को डिस्प्लेस कर सकता है, खुद उस सॉल्ट में चला जाएगा, खुद इस तरह के कंपाउंड को बना लेगा। और इसी तरह से fluorine में एबिलिटी ये है कि वो क्लोरीन को डिस्प्लेस कर सकता है। तो इस तरह से इनकी जो डिस्प्लेसमेंट है वो बिल्कुल इसी वजह से है जी, जो हम देख रहे हैं कि इनमें प्रॉपर्टीज अच्छी हैं ऑक्सीडाइजिंग, यानी कि सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट fluorine है, इसकी प्रॉपर्टी सबसे हाई है, उसके बाद क्लोरीन, उसके बाद ब्रोमीन और सबसे लास्ट में iodine, क्योंकि उसका साइज बहुत ही बड़ा है। तो ये है जी हमारे पास Oxidizing Properties of Halogens.